नमस्कार साथियों, AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। देखिए, पूरे दिन भर जो जिस चीज़ का इंतजार किया जा रहा था, काफ़ी बच्चे कमेंट भी कर रहे थे कि वीडियो बंद करिए, ऐसा आप गलत कह रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं। देखिए, परिणाम घोषित हो गया और समय पर आ गया। तो आज जो है बहुप्रतीक्षित इंतजार जो है खत्म हुआ। लेखपाल भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जो है आपके समक्ष है और जैसी कट ऑफ मैंने दिया था आप वैसी ही लगभग पाएंगे। किसी में एकाक अंक का जो है फर्क आया है। आप लेखपाल भर्ती परीक्षा परिणाम को जो है सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम से भी देख सकते हैं और उसके अलावा जो है आप चाहें तो upsssc की अपनी निजी वेबसाइट से भी देख सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों को भी शेयर करें जिससे सभी को ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हो सके। तो देखिए कितनी गई कट ऑफ, कट ऑफ ध्यान दीजिए, यही कट ऑफ लगभग अनारक्षित आप देख रहे हैं तिरासी, वहीं अनुसूचित जाति का देखिए, अनुसूचित जनजाति का और अन्य पिछड़ा वर्ग का देख लीजिए और आर्थिक रूप से तो लगभग मेलजोल खाती हुई कट ऑफ आपके समक्ष मैंने जैसा रखा था, लगभग जो है एक दो अंक प्लस माइनस हुआ है और माइनस नहीं प्लस एक अंक का या डेढ़ अंक का हुआ है और परिणाम वैसे ही रहा। तो जिन भाई बहनों का जो है लेखपाल भर्ती में चयन हुआ है, अब उनको जो है इंतजार रहेगा ज्वाइनिंग का, तो उनको अभी से ही ज्वाइनिंग के लिए भी शुभकामनाएं और उनकी सफलता के लिए भी इस चैनल की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। आप जीवन में निरंतर जो है सफलता की सीढ़ियों पर चढ़ते रहें, ऐसी ही कामना इस चैनल की आपके जीवन के सौभाग्य के लिए है। तो परिणाम घोषित हुआ और कष्ट केवल इस बात का है पीएच कैटेगरी को लेकर कि आयोग ने केवल चार कैटेगरी का ही अंतोगत्वा रिजल्ट जारी किया, एचएच का, एलसी का, एएवी और एमडी, केवल चार कैटेगरी, इसके अलावा किसी कैटेगरी को नहीं लिया। आयोग की ये नौटंकी नहीं समझ में आई कि आखिर में छह हजार के ऊपर या कहिए आल, चूंकि आल पीएच बुलाए गए थे काउंसलिंग में, पैसा आयोग देता है, कितना खर्च करके आखिर में बच्चे गए, उनको सोचना चाहिए। लेकिन परिणाम केवल निकाले तो इसी का। और अब तक जितने भी लोग काउंसलिंग गए अदर श्रेणी के थे तो उनसे औपबंधिक लिखवा लिए थे। और अंतोगत्वा मेरी बात आप लोग कहते थे कि गलत बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं, देखिए हुआ वही ना। मैं कहता था कि आप देखिएगा औपबंधिक आपसे लिखवाया जा रहा है और आर रिजल्ट जो है उन्हीं चार बिंदुओं पर ही जारी हुआ है। इस हिसाब से यह भर्ती जो है बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा केवल दिव्यांग भाई बहनों के साथ। अन्य के लिए अन्य के पाले में खुशी आई, बहुत उनको बहुत बहुत बधाई, दिली हार्दिक बधाई, सब बधाई के पात्र हैं। परंतु जिन दिव्यांग भाई बहनों को डीबी के बावजूद भी बाहर का रास्ता देखना पड़ा, कट ऑफ में रहते हुए भी रास्ता देखना पड़ा, उनके लिए थोड़ा सा खेद बनता है कि आयोग की ये है केवल लापरवाही। बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको पुनः अच्छे ढंग से डिस्क्रिप्टिव रूप में समझाते हुए बताएंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Okay, thank you.